नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं शुभम पांडे आज आप सबका आपके अपने चैनल Definite Classes पे फिर से स्वागत करता हूं और ये उम्मीद करता हूं आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और व्यस्त होंगे। हम लोगों का जो सफ़र है दोस्तों वह पहुंच चुका है मुग़ल साम्राज्य तक। आज की बात शुरुआत करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी जानकारी देना चाहूँगा। सैटरडे वाले दिन यानी परसों जो वीडियो अपलोड किया गया है उसमें हम लोगों ने डिस्कशन किया है दिल्ली सल्तनत से आए हुए तमाम सवालों का, यानी जो भी पिछले कुछ सालों में जितने भी सवाल दिल्ली सल्तनत से आए हैं उनका एक कलेक्शन मैंने आपको दिया है और उन सवालों के नीचे लिखा भी है बाकायदे कि ये फलाने एग्जाम में आए हुए हैं सवाल। तो आपको वह सवाल देखना है दोस्तों। हो सके आगामी आने वाली परीक्षाओं जिनमें भी इतिहास आता है, यानी वो तमाम एग्जाम जिनमें इतिहास आता है, हो सके यही सवाल आपको देखने को मिल जाए। अगर आपने मेरा दिल्ली सल्तनत वाला वीडियो देख रखा है, जो प्लेलिस्ट भी मैंने क्रिएट कर दी है इस चैनल में, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका मिल जाएगा। तो आपको जो मैंने वो कलेक्शन दिया है 110 प्लस सवालों का कलेक्शन है दोस्तों वह, ठीक है, तो आपको उसमें अब कोई दिक्कत नहीं होगी। और अगर आपने वीडियो देखा है तो आपका एक अलग ही लेवल का कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा, एक अलग लेवल का कॉन्फिडेंस खुद ब खुद आपके अंदर से आएगा कि आपकी जो तैयारी है वह सही दिशा में चल रही है। और अब हम लोग काम की बात पे आते हैं दोस्तों। काम की बात क्या, मुग़ल साम्राज्य में हम लोगों ने जो आखिरी शख्सियत की बात की है, आखिरी बादशाह जिसकी हम लोगों ने बात की है वह था हुमायूं। अब हम लोग को हुमायूं के बाद कौन संभालेगा मुग़ल साम्राज्य को, उसकी चर्चा करनी है। तो हुमायूं का जो बेटा है दोस्तों akbar, वही बनेगा अगला बादशाह मुग़ल साम्राज्य का। और akbar का जैसे ही नाम आता है तो इसका जो पूरा नाम है दोस्तों वह है Jalaluddin Muhammad Akbar. Jalaluddin Muhammad Akbar. और इसका जो समय काल चला दोस्तों वह चला 1556 से 1605 तक, यानी इस समय काल में ये संभाल रहा था मुग़ल साम्राज्य हिंदुस्तान के अंदर। मुग़ल साम्राज्य की गद्दी पे काबिज था बादशाह बनके। अब हम लोग इसकी जैसे ही बात आती है तो आपको एक बात यहाँ याद रखनी है दोस्तों कि इतिहासकार इसको मानते हैं मुग़ल साम्राज्य का सबसे महान बादशाह। सवाल आता है तो आप बोलेंगे कौन है वो, Jalaluddin Muhammad Akbar. और जैसे ही इसकी बात आई तो बर्थ इसका कहाँ हुआ था, इस बात की जानकारी हम लोगों ने हुमायूं वाले लेक्चर में ही ले ली है। यहाँ पे मैं फिर से लिख देता हूँ इस चीज़ को, अगर आपने हुमायूं का लेक्चर नहीं देखा है तो उसको भी आप ज़रूर देखें, वो भी इम्पॉर्टेंट है। और इसका जो जन्म हुआ था दोस्तों वह हुआ 15 अक्टूबर 1542। और कहाँ हुआ था? राजा विरसाल के यहाँ हुआ था, राजा विरसाल के राजमहल में हुआ था, जो कि कहाँ थी दोस्तों? अमरकोट, राजस्थान में।
ठीक है दोस्तों, इस चीज़ को याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछा जाता है कि कहाँ इसका जन्म हुआ, तो आप बोलेंगे अमरकोट राजस्थान में जन्म हुआ। और जब जन्म हुआ इसका दोस्तों, तो इसका जो चाइल्डहुड नेम था, बचपन का जो नाम था, वह था बदरुद्दीन। बदरुद्दीन। जब 1556 में दोस्तों हुमायूं मरा, तब akbar जो था मात्र 13 साल का था, मात्र 13 साल का था, यानी इसकी एज उस समय क्या हुआ करती थी, 13 ईयर। और जब हुमायूं मरा था, और कैसे मरा था मैंने आपको बताया था कि हुमायूं शेर मंडल की सीढ़ियों से गिर के मरा था। और गिरा कैसे था, अपने ही लिबास में, अपने ही गाउन में क्या हुआ था, फंसा था उसका पैर, और शेर मंडल की सीढ़ियों से वह गिर गया था और उसकी मृत्यु हुई थी। तो उस समय जो था akbar मात्र 13 साल का था। और एक बात आपको यहाँ याद रखनी है दोस्तों, उस समय akbar जो था वह दिल्ली में भी नहीं था। अब सवाल आता है कि दिल्ली में नहीं था तो कहाँ था, बस इस चीज़ को गौर करना है और यही आपको इंपॉर्टेंट सवाल के तरफ ले जाएगा। वीडियो को स्किप ना कीजिएगा दोस्तों, अभी आपको तमाम इंपॉर्टेंट सवाल akbar से मिलने वाले हैं जो आपके आगामी आने वाली परीक्षाओं में आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। चलिए तो अब हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। 1556 में जब हुमायूं की मृत्यु हुई, हुमायूं मरा, तो akbar मात्र 13 साल का था और दिल्ली में नहीं था। अब दिल्ली में नहीं था तो कहाँ रहा होगा, बैरम खान के साथ था, बैरम खान के साथ था। अब ये बैरम खान कौन था, अब आपको याद होगा हुमायूं वाला आपने अगर लेक्चर देखा है तो बैरम खान हुमायूं का सबसे वफादार सैनिक था, जिसे बाद में हुमायूं ने सेनापति घोषित कर दिया था। और ये कहाँ मिला था बैरम खान, इसको हुमायूं को मिला था काबुल और कांधार में। और कब मिला था, 1545 में दोस्तों, याद होगा इस बात की हम लोगों ने चर्चा की थी। इसी बैरम खान के साथ akbar को भेज दिया था किसने, हुमायूं ने। कहाँ भेजा था, प्रोटेस्ट हो रहा था, विरोध हुआ था अफगानियों के तरफ से। ठीक है दोस्तों, जो विरोध हुआ था उसी विरोध को कंट्रोल कौन कर रहा था, बैरम खान कर रहा था। और हुमायूं ने बोला बैरम खान से कि तुम akbar को साथ लेके जाओ, akbar भी तुम्हारा सहयोग करेगा, akbar भी रणनीति को समझेगा कि कैसे युद्ध लड़ा जाता है, कैसे विरोध को कंट्रोल किया जाता है, रोका जाता है। यानी प्रोटेस्ट हुआ था अफगानियों द्वारा, प्रोटेस्ट अगेंस्ट अफगान्स, अफगानियों के तरफ से जो विरोध हुआ था उसको रोकने के लिए गया था। ठीक है दोस्तों, यहां तक इंपॉर्टेंट सवाल है। अब देखिए, और ये जो प्रोटेस्ट था दोस्तों ये कहाँ हो रहा था, कलनौर, गुरदासपुर पंजाब में। ये चीज आपको याद रखना है, कलनौर गुरदासपुर पंजाब में। लोकेशन आपको याद रखना है, क्यों याद रखना है अभी आपको समझ में आ जाएगा। यानी यहाँ तक की कहानी में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। कलनौर गुरदासपुर पंजाब में अफगानियों द्वारा जो विरोध हुआ था उसको कंट्रोल कर रहा था बैरम खान, उसी के साथ था akbar. जैसे ही इस बात की जानकारी हुई कि हुमायूं मरा, हुमायूं मर गया है, akbar का जो पिता है वो मर गया है, बैरम खान ने तत्काल ही तुरंत क्या किया, akbar को घोषित किया अगला मुगल बादशाह। 13 साल की मात्र उम्र में akbar बना था मुगल बादशाह। सब अगर सवाल आता है कि सबसे कम उम्र में मुगल बादशाह बनने वाला, मुगल साम्राज्य को संभालने वाला शख्सियत कौन है, तो आप बोलेंगे Jalaluddin Muhammad Akbar है। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। 13 साल की उम्र में ही बैरम खान द्वारा akbar को घोषित किया गया अगला मुगल बादशाह, मुगल साम्राज्य को संभालने वाला अगला शासक। और किस नाम से किया गया, ये नाम आपको याद रखना है, जलालुद्दीन मोहम्मद के नाम से। ठीक है दोस्तों, यानी अभी akbar नहीं लगा है, याद रखिएगा akbar नहीं लगा, अभी तक इसका नाम बदरुद्दीन चल रहा था। जब 13 साल की उम्र में हुआ तो इसे मुगल बादशाह घोषित किया गया, तब हुआ जलालुद्दीन मोहम्मद। ये जो akbar देखते हैं आप दोस्तों, ये इसको असल में मिली है टाइटल। ये akbar इसका नाम नहीं था, akbar इसको टाइटल दी गई थी साम्राज्य द्वारा। कैसे दी गई, इन सब कड़ियों को हम लोग देखेंगे। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। यहां तक मेरे समझ से आपको कोई दिक्कत नहीं हुई। उसी समय हुआ क्या, जैसे ही इस बात की जानकारी मिली, किसको मिली, एक हिंदू रूलर हुआ करता था, हिंदू शासक हुआ करता जिसका नाम था हेमू। उसे जैसे ही जानकारी मिली कि हुमायूं मर चुका है, उसने तत्काल ही दिल्ली पे आक्रमण कर दिया और दिल्ली पे कब्जा भी किया। दिल्ली पे आक्रमण करने के बाद दोस्तों क्या हुआ, दिल्ली पे कब्जा भी किया गया। किसके द्वारा, हेमू द्वारा, जो कि एक हिंदू शासक था। सवाल आता है इससे क्या, अब देखते हैं हम लोग। वीडियो को स्किप ना करें दोस्तों, पूरा देखें। इंपॉर्टेंट सवाल आपको इसी के बीच में ही बताते मैं चल रहा हूँ, कहानी के साथ साथ चीज़ों को याद रखने का तरीका भी मैं बता रहा हूँ दोस्तों। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आता है तो ज़रूर लाइक करें। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। हुआ क्या, जैसे ही 1556 में हुमायूं की मृत्यु हुई शेरमंडल की सीढ़ियों से गिरने के बाद, ये बात पता चली हेमू को। किसको पता चली? हेमू को, जो कि एक हिंदू रूलर हुआ करता था। और सवाल आता है कहाँ का हिंदू रूलर था ये दोस्तों, तो आपको लिखना है जवाब रेवाड़ी हरियाणा। कहाँ का? रेवाड़ी हरियाणा का। ये हेमू जो था ये अटैक किया किसके ऊपर? दिल्ली के ऊपर, और मुगल साम्राज्य को अपने कब्जे में ले लिया। यानी जो मुगल साम्राज्य की गद्दी थी उसे अब कौन संभाला? हेमू संभाला। और जैसे ही ये फतेह हासिल किया दिल्ली के ऊपर, इसने एक टाइटल ली थी दोस्तों, इंपॉर्टेंट है ये टाइटल, पूछा जाता है सवाल, विक्रमादित्य की।
विक्रमादित्य टाइटल ली। और ये जो विक्रमादित्य की टाइटल है दोस्तों, हेमू से पहले 13 लोगों ने पहले ही ले रखी है। यानी क्या है दोस्तों, हेमू वह इंसान बना जो 14वें नंबर का इंसान बना, 14वें नंबर का शख्सियत बना जिसने विक्रमादित्य की टाइटल ली। और जब इसने दिल्ली पे आक्रमण करके मुग़ल साम्राज्य को अपने साम्राज्य में मिलाने की कोशिश की थी और गद्दी पे काबिज हो गया था मुग़ल साम्राज्य के, तो इसी ने ये टाइटल ली थी। और दिल्ली पे किस नाम से फिर ये रूल किया, इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछा जाता है, हेमचंद्र विक्रमादित्य। हेमचंद्र विक्रमादित्य के नाम से ये मुग़ल साम्राज्य पे फिर आगे रूल किया। ठीक है, मुग़ल साम्राज्य की गद्दी को संभाला। और एक सवाल इससे और बनता है दोस्तों कि last Hindu ruler of Delhi, यानी आखिरी हिंदू शासक दिल्ली का, last Hindu ruler of Delhi कौन कहलाता है? हेमचंद्र विक्रमादित्य कहलाता है। याद रखिएगा इस चीज़ों को, कौन कहलाता है? Hemchandra Vikramaditya, last Hindu ruler of Delhi. ठीक है दोस्तों, अब हम लोग आगे की कड़ी को जोड़ते हैं। इधर क्या हो रहा है, बैरम खान ने जलालुद्दीन मोहम्मद को अगला मुगल बादशाह घोषित कर दिया और इधर ये चीज़ें घटित हो रही थी। अब आगे क्या हुआ, आगे की कड़ी को हमें देखना है और आगे से अब इंपॉर्टेंट सवाल बनते हैं दोस्तों। यहाँ पे ये दो सवाल बने, आपको याद रखना है विक्रमादित्य की टाइटल किसने ली थी और लास्ट हिंदू रूलर कौन था दिल्ली का। ये दो सवाल यहाँ से बनते हैं, इन चीज़ों को याद रखिएगा। और कभी कभी ये भी सवाल बनता है कि जो हेमचंद्र विक्रमादित्य था वह कहाँ का शासक था, तो आप सबको पता है रेवाड़ी हरियाणा का वो शासक था। इस बात की जानकारी आपको अभी दे दी गई। अब हम लोग आगे की कड़ी की ओर बढ़ते हैं। अब हुआ क्या, अब ये सब बातें पता चली फिर से किसको, बैरम खान को। कहा ये तो बहुत बड़ी गड़बड़ हो चुकी है। बस इसी के परिमाण स्वरूप क्या होगा दोस्तों, सेकंड बैटल ऑफ पानीपत। क्या होगा? Second battle of Panipat, Panipat का द्वितीय युद्ध, सेकंड बैटल ऑफ पानीपत। और इसकी तारीख भी आपको याद रखनी है, तारीख इसकी पूछी जाती है, तारीख आपको याद रखनी है दोस्तों 5 नवंबर 1556 में। किसके किसके बीच हुआ? यही जलालुद्दीन मोहम्मद यानी akbar के बीच। और कौन था दूसरा शख्सियत? वही था हेमू यानी हेमचंद्र विक्रमादित्य। और akbar जो था अभी मात्र 13 साल का था, इसी वजह से ये किसके गार्जियनशिप में युद्ध लड़ा? वह था बैरम खान। यानी बैरम खान नाम तो भले लिखा जा मिलेगा आपको सवाल में akbar और हेमू, और कभी कभी आपको बैरम खान भी लिखा मिलेगा, तो कंफ्यूज नहीं होना है। नाम इसका चला, लेकिन जो कारभार पूरा संभाला और विजयी हुआ पानीपत के युद्ध में, ये कारण बना बैरम खान। बैरम खान ने ही हेमू को मारा इसी युद्ध में, यानी द्वितीय युद्ध जो था पानीपत का, उसमें हेमू मारा गया। किसके द्वारा मारा गया? बैरम खान के द्वारा। और स्थापना हुई फिर से मुग़ल साम्राज्य की।
और इस बार राजा कौन बना, शासक कौन बना, बादशाह कौन बना? जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर। और यही कारण है दोस्तों कि जो इसका समय काल माना गया है वह 1556 से 1605 तक माना गया है। और ये 13 साल का था, इसी वजह से ध्यान रखिएगा, इसी वजह से दोस्तों ये बस नाम का शासक रहा। नाम का जलालुद्दीन मोहम्मद जो था ये नाम का शासक बन के, मुगल बादशाह बन के गद्दी पे काबिज रहा। देख रेख कौन कर रहा था? बैरम खान। यानी किसके गार्जियनशिप में जलालुद्दीन मोहम्मद 13 साल की उम्र में शासक बना था? ये अगर सवाल आए तो आप बोलेंगे बैरम खान। ठीक है, यानी गार्जियनशिप किसकी थी? बैरम खान की थी दोस्तों। और ये चीज़ें चलती रहीं। कब तक चली? जब तक बैरम खान के मन में ये नहीं आया कि जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर को, जलालुद्दीन मोहम्मद को मुझे मार देना चाहिए, मुझे इस साम्राज्य को हथिया लेना चाहिए, यानी इस गद्दी पे काबिज हो जाना चाहिए। इसी के परिणाम स्वरूप होगा क्या दोस्तों, एज एन रिजल्ट इसके क्या हुआ? बैटल ऑफ, ये बात जैसे ही पता चली जलालुद्दीन मोहम्मद को, बैटल ऑफ तिलवाड़ा हुआ। और कब हुआ? 1560 में। 1560 में हुआ दोस्तों बैटल ऑफ तिलवाड़ा। इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछा जाता है किसके किसके बीच हुआ? अकबर यानी जलालुद्दीन मोहम्मद और किसके बीच? बैरम खान के बीच। बैरम खान के बीच, इन दोनों के बीच युद्ध हुआ। अकबर विजयी हुआ, अकबर इस युद्ध में विजयी हुआ, तिलवाड़ा के युद्ध में, जो कि 1560 में, उसमें अकबर विजयी हुआ। और अकबर ने बैरम खान को मारा नहीं, इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखिएगा, अकबर ने बैरम खान को मारा नहीं। और क्या किया, अकबर ने आदेश दिया बैरम खान को कि आप निकलो हज यात्रा पे। क्या ऑर्डर दिया गया अकबर द्वारा कि हज यात्रा पे आप निकल लो, यानी मक्का शरीफ पहुंच जाओ। और हज यात्रा क्या थी, इस्लाम धर्म वाले वीडियो में हम लोगों ने अच्छे से बात की, इस्लाम धर्म वाले लेक्चर में हम लोगों ने बात कर रखी है। और इसी के साथ दोस्तों एक सवाल यहाँ और बनता है, याद रखिएगा, जैसे ही बैरम खान की बात आएगी, बैरम खान के बेटे का नाम क्या था? अब्दुल रहीम खाने खाना। इसका नाम आपने पहले सुन रखा है, अब्दुल रहीम खाने खाना। और ये कौन था दोस्तों? ये वही शख्सियत है, जब मैंने बात की थी बाबर की, तो बाबर की जो ऑटोबायोग्राफी थी, बाबर ने खुद अपनी जो जीवनी लिखी थी, आत्मकथा लिखी थी, वह लिखी थी तर्किश लैंग्वेज में। उसी तर्किश लैंग्वेज की जो ऑटोबायोग्राफी थी बाबर की, यानी तुजुके बाबरी जिसको हम लोग जानते हैं या बाबरनामा के नाम से जानते हैं, उसी को इसने अब्दुल रहीम खाने खाना ने क्या किया था, फारसी लैंग्वेज में, पर्शियन लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया था, अनुवादित किया था। अब देखिए, और ये अब्दुल रहीम खाने खाना को अकबर ने अपने नवरत्नों में जगह दी।
इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछ लिया जाता है। बैरम खान का ही बेटा हुआ करता था अब्दुल रहीम खाने खाना। इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, बार बार मैं बोल रहा हूँ, पूछा जाता है, नोट कर लीजिएगा इसको। अब हुआ क्या, आगे की कहानी को अब हम लोग को समझना है। अब इतनी चीज़ें तो यहाँ पे चल रही हैं, हो गई। अब हुआ क्या, अभी भी akbar जो था ज़्यादा उम्र तो हुई नहीं थी, और सबसे बड़ी मुसीबत यही थी कि ये अशिक्षित था, इलिटरेट था। इसी कारण से गद्दी पे काबिज तो हो गया था, लेकिन ये अभी पूरे तरीके से इस योग्य नहीं था कि मुग़ल साम्राज्य को संभाल सके। और इसी परिमाण स्वरूप मुग़ल साम्राज्य के अंदर ही चला पेटीकोट सरकार। इंपॉर्टेंट है, पेटीकोट सरकार होता क्या है, इस चीज़ की आपको जानकारी होनी चाहिए दोस्तों। पेटीकोट सरकार, और यही जो पेटीकोट सरकार है दोस्तों, ये चलेगा 1560 से 1562 तक। और इसी पेटीकोट सरकार को दोस्तों हम लोग जानते हैं एक और नाम से, पर्दा शासन के नाम से, यानी कर्टेन रूल के भी नाम से। akbar की ही, Jalaluddin Muhammad Akbar की ही दाई माँ हुआ करती थी, जिनका नाम था महाम अंगा। उन्होंने ही इस साम्राज्य को संभाला। क्यों संभाला? क्योंकि akbar अभी तक क्या था, अशिक्षित था, इलिटरेट था। 2 साल पर्दा शासन चला मुग़ल साम्राज्य के अंदर। इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछा जाता है कब से कब तक चला और किसके निगरानी में चला, akbar की दाई माँ जिनका नाम था महाम अंगा। अब कैसे चीज़ें हुई कि 1562 में ये शासन खत्म हुआ, पर्दा शासन खत्म हुआ, यानी पेटीकोट सरकार खत्म हुई। इन सब चीज़ों की जो बात है दोस्तों, वो हम लोग कल के वीडियो लेक्चर में करने वाले हैं। अभी तक जो आपको चीज़ें बताई गई हैं दोस्तों, ये तमाम सवाल इंपॉर्टेंट बनते हैं akbar से, और आगे जो आपको वीडियो akbar से रिलेटेड दिए जाएंगे उसमें भी आपको तमाम सवाल देखने को मिलेंगे। और इसी के साथ मैं ज़रूर कहूँगा दोस्तों कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब करें, और वीडियो अगर आपको पसंद आता है, आपकी लग रहा है कि आपको ये वीडियो कारगर साबित हो रहा है आपके लिए, तो आप इसे ज़रूर लाइक करें और इस चैनल की जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच आप शेयर करें, ताकि ज़्यादा लोग इसका जुड़ के फ़ायदा उठा सकें और साथ में मेरा भी मनोबल बढ़े दोस्तों, ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छा करने का प्रयास कर सकूं आपके साथ मिलके। इसी के साथ मैं आज की वीडियो को विराम देता हूं दोस्तों, धन्यवाद।